किंग फिशर पक्षी दिखने में बहुत सुन्दर होता है ये एक छोटे आकार का पक्षी है भारत में इसे नेलकंट पक्षी के नाम से भी जाना जाता है इस पक्षी को किंग फिशर इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये छोटी-छोटी मशलियों का शिकार करने में माहिर होते हैं किंग फिशर लगबग संपूर्ण दुनिया में पाया जाने वाला पक्षी है पूरी दुनिया में इसकी लगबग 90 प्रजातियां है इश्पक्षी की अधिकांश प्रजातियां आस्ट्रेलिया में पाई जाती है किंग फिशर की सबसे बड़ी प्रजाती जाइंड किंग फिशर की होती है इनका आकार 16-18 इंच तक होता है जबकि किंग फिशर की सबसे छोटी प्रजाती अमेरिकन ड्वार्फ किंग फिशर है ये अफ्रिका में पाई जाती है इसका ओसत वजन 10 से 15 ग्राम और इनका आकार 4.5 इंच से 5 इंच तक होता है भारत में किंग फिशर की लगबग 9 प्रजातियां पाई जाती हैं जिन में से नीले रंग वाला किंग फिशर ही अधिकांश बार देखने को मिलता है किंग फिशर नदियों वो तालाबों के किनारों पर रहना पसंद करते हैं क्योंकि इन्हें मशली का शिकार करना बेहत पसंद होता है वैग्यानिक शोद में पाया गया है कि किंग फिशर कुशल शिकारियों के श्रेड़े में आने वाला पक्षी है जिसका अपने शिकार पर किया गया हमला निन्यान में प्रतिशत तक सफल होता है किंग फिशर की देखने की श्यमता बहुत तेज होती है मशलियों का शिकार करती वक्त ये पानी के उपर मन राता रहता है जब मशली इसको दिखाई देती है तब ये उस पर जपट्टा मार कर चौँच से पकड़ लिता है किंग फिशर का मुख्य भोजन, छोटी मशली, केकड़ा, टैटपूल, क्रेफिश आधी होते हैं नर और मादा किंग फिशर दोनों दिखने में पिल्कुल एक जैसे होते हैं लेकिन मादा पक्षी नर से ज्यादा चमकिला होता है किंग फिशर पक्षी लगभग 40 किलोमेटर प्रती घंटे की रवतार से उड़ सकते हैं ये परवाशी पक्षी होते हैं जो सर्दियों के मौसम में हजारों किलोमेटर की यात्रा करते हैं किंग फिशर पक्षी का ओसतन जीवन का लगभग 15 वर्ष तक का होता है दोस्तो अगर आप कोई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें साथ साथ ऐसी और भी जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें